इस देश का नेता पढ़ता कितना है, अजानता कितना है। ऐसे लोग जो जाति और धर्म मजहब को टारगेट करते हैं, वो तेगला टाइप के लोग हैं। बिहार के विकास के लिए जाति सबसे बड़ा जहर है, हिंदू मुसलमान। और ऐसे लोग जो जाति को गाली देने देते हैं, उनको चुनाव से वंचित कर देना चाहिए, पार्टी से निकालना चाहिए।
नमस्कार, मैं हूं अनुकुल तिवारी और आप live cities देख रहे हैं। जाप सुप्रीमो पप्पू यादव हमारे साथ हैं। ब्राह्मण क्या बाहर से हैं कि कहां से हैं?
कोई भी भारतीय बाहर से नहीं है।
तेजस्वी यादव के पूर्व विधायक कह रहे हैं।
और आर्ज और आर्ज और आर्ज और अनार्ज की जो बातें थी, हम उस वक्त उस वक्त की स्थिति को आप देखिए ना, हम आए कहाँ से?
हम्म
हेमोसेपियन और सेपियन के बाद हम आए हैं। चिंपांजी और बंदर के बाद हमारा खून, हमारा ब्लड तो एक है।
हम्म
जाति व्यवस्था शुरू कब हुई? मध्यकालीन युग के बाद तो जाति व्यवस्था हुई है।
तो तेजस्वी यादव के बड़े नेता कह रहे हैं कि
अरे भाई लिख लोढ़ा पर पत्थर, इस देश का नेता पढ़ता कितना है, अजानता कितना है। इस देश का पीएम ही प्रिंट पर बोलता, प्रिंट प्रिंट और प्रिंटर लगा करके बात करता है। ना ज्ञान, ना चीज, ना इतिहास, ना वर्तमान, ना विज्ञान, ना अध्यात्म, बस बकना है। कभी कुरान शरीफ साहब को गाली दे देना है, कभी इस्लाम को, कभी राम को, कभी सनातनी हिंदू को। ये कट्टरपंथी हिंदू और कट्टरपंथी इस्लाम और ये लोग जो लोग हैं, ये लोग भारत में चाहते क्या है? ये जो जाति व्यवस्था, ये देखिए, नेता अपनी कमजोरी और नेता को कुछ होना जाना तो है नहीं, आता तो है नहीं, चेंज करने की औकात किसी नेता को, इसीलिए वो हिंदू मुसलमान क्षेत्र भाषा लिंग को गाली देता है, जाति को गाली टारगेट करता है। जाति को टारगेट करने का क्या मतलब? जाति में कोई गुंडा क्रिमिनल बदमाश हो सकता है, हम क्रिमिनल को टारगेट कर सकते हैं, जाति नहीं। किसी दो दस क्रिमिनल से, दलाल से, माफिया से जाति को का मूल्यांकन नहीं होगा।
मतलब क्रिमिनल है तो क्रिमिनल, उसका कोई जात है नहीं।
सर कभी आप टेन परसेंट को दलाल कह दीजिएगा कि टेन परसेंट दलाली करते थे। कब था टेन परसेंट भाई? इसको तो पता ही नहीं है कि सबसे ज्यादा राजा यदुवंश मौर्यवंश इन, इन लोगों में आया है।
हम्म कहते हैं जांच होना चाहिए ब्राह्मणों की।
भैया मुझको तो समझ में नहीं आता है, जानवर के पेखाना से मूल्यांकन होता है, वो कर सकते हैं हम जानवर का। ये किस जानवर का पेखाना है? आदमी के पेखाना से किसी भी कीमत पर आदमी का मूल्यांकन किया जा सकता है।
कि कहां से है?
कौन है? आदमी का ही ना पेखाना होगा कि जात का मूल्यांकन होगा? कुत्ता का पेखाना क्या है, नड़िया का क्या है, बिल्ली का क्या है, हम बता देंगे, लेकिन ये किस जात का पेखाना है ये बता सकते हैं? काहे का इन लोगों को वे लेते हैं जो शुगर का गुण है, जो नेता को देखिए, ऐसे नेता की दुकान जब बंद हो जाती है, राजनीति में कोई मतलब नहीं, तब ऐसे लोग विचारों के बदले विवादास्पद चीजों को छेड़ते हैं। विचार को लाइए ना, आप बोलिए, विचार पर बात करिए, बहस का पूरा प्लेटफॉर्म है। आप कभी राजपूत को, कभी भूमिहार को, कभी जादव को, कभी कोयरी को, कभी
उनके भी पार्टी में बहुत सारे ब्राह्मण हैं, आप जानते ही होंगे।
सर ब्राह्मण, मेरी बात तो समझिए ना भाई, ब्राह्मणों जानती ब्राह्मणम, ब्राह्मण को जाति से पहले नहीं, हमको तो समझ में नहीं आता है।
हाँ,
पहले तो उसको ज्ञान दीजिए। महाभारत में युधिष्ठिर क्षत्रिय नहीं थे, अर्जुन क्षत्रिय हुए, नकुल और सहदेव क्षत्रिय नहीं हुए, युधिष्ठिर ब्राह्मण हुए, क्योंकि वो ब्राह्मण, वो ज्ञान का बात करता था। एक ही परिवार में पांच आदमी जो लड़ा क्षत्रिय, जो व्यापार किया वैश्य, जो मजदूरी किया शूद्र, और जो दिमाग नहीं, जो अपने बौद्धिकता से, आध्यात्मिकता ज्ञान से जो आम आदमी के जीवन को ईश्वर की ओर, मोक्ष की ओर ले जाए, उसको हम कहते हैं ब्राह्मण।
जो दिमाग लगाए वो ब्राह्मण, हाँ,
तो ब्राह्मण जाति तो मध्यकालीन युग के बाद आया ना। विप्र ने ऐसी चीजों को स्थापित कर दिया, पढ़े लिखे लोगों ने।
कहते हैं कहते हैं रशिया के।
ये फालतू बात लोग जो करते हैं वो ऐसे लोगों को हम आग्रह करेंगे लालू यादव जी और तेजस्वी जी से, यह कह के हम सबको पीठ नहीं झाड़ना चाहिए कि ये उनकी निजी राय है।
हम्म
आप बदलने की तैयारी कर रहे हैं ना आरजेडी को, वन टू जेड, नहीं, सवाल नहीं उठता, नहीं, बिल्कुल नहीं।
हम्म मतलब ऐसे नहीं चलेगा कि अगर बोल देंगे तेजस्वी यादव की उनका,
एक्शन लेना होगा, हटाना होगा। ऐसे लोग जो जाति और धर्म मजहब को टारगेट करते हैं वो तेगला टाइप के लोग हैं। और सबसे ज्यादा बीजेपी में ऐसे लोग हैं, गिरिराज टाइप के लोग, हर दल में गिरिराज टाइप के लोग हैं।
आप कभी जाति देखते हैं कि नहीं?
सर उस दिन आत्महत्या कर लेंगे, मौत के अलावा कुछ नहीं होगी।
हम्म
कोरोना में जाति देखे, बाढ़ में जाति देखे, जितनी मर्डर कभी आज तक जानते ही नहीं है।
आप पूछे तो नहीं होंगे लोगों से।
अब आगे जो बच्चे शादी विवाह करेंगे जाति का पता चलेगा, उसके बच्चे जो शादी करेंगे बाहर पढ़ के उनको पता चलेगा जाति की। जाति व्यवस्था खत्म होनी चाहिए। धार्मिक मजहबी व्यवस्था जो उन्माद है खत्म होनी चाहिए भारत के विकास के लिए। बिहार के विकास के लिए जाति सबसे बड़ा जहर है, हिंदू मुसलमान।
यदि ये जाति व्यवस्था को नहीं मिटाए हम लोग तो बिहार मिट जाएगा, नष्ट हो जाएगा। और ऐसे लोग जो जाति को गाली देने देते हैं उनको चुनाव से वंचित कर देना चाहिए, पार्टी से निकालना चाहिए और सरकारी सुविधा से वंचित कर देना।
तेजस्वी यादव एक्शन लेंगे।
हम तो आग्रह करेंगे, हम वो बड़े लीडर हैं,
हम्म। हम्म। बड़े लीडर हैं,
निश्चित बड़े लीडर हैं, डिप्टी सीएम रहे हैं, हैं,
बिल्कुल। हम्म।
छोटे होने से मतलब नहीं है, सम्मान तो होना ही चाहिए जब वो पद पे है तो।
जी।
और हम आग्रह ही कर सकते हैं, सलाह तेजस्वी जी को नहीं दे सकते, सलाहकार की टीम उनकी अलग है। हम एज ए परिवार आग्रह करेंगे कि आरजेडी को आम लोगों से जोड़ने के लिए ऐसे लोगों से बचना होगा जो रामायण को, जो 10% को कहते हैं कि वो दलाल थे, ऐसी भाषाओं को हमको दूर रहना पड़ेगा और सिर्फ फोकस करना पड़ेगा रोजगार पे, डेवलपमेंट पे, बिहार पे, बिहारियों पे, बिहारियों के जीवन पद्धति पे, एजुकेशन पे, हेल्थ पे, राइट टू राइट ऑफ एजुकेशन पे, राइट ऑफ हेल्थ पे, राइट ऑफ इकोनॉमी पे, राइट ऑफ जस्टिस पे, नियोजित शिक्षक पे हमको पुनर्विचार की बात सोचनी होगी।
शिक्षक जो तड़प रहे हैं उन, उन
ऐसे चीजों पर काम करने की जरूरत है। यदि हम टारगेट बना लिए बीजेपी की तरह तो नहीं चलेगा। जैसे जाति जनगणना हमको करना है तो करना है, आरक्षण नमी सूची में 62 से 72 करना है तो करना है, राइट टू हेल्थ और राइट टू एजुकेशन और 40% निजी क्षेत्र में ठेका करना है तो करना। आप काम करिए ना, आप किसी को गाली दे करके ना स्थापित नहीं हो सकते। किसी को लाठी मार के, किसी को गाली दे के, किसी सोसाइटी से नफरत करके आप एक अच्छी राजनीति और अच्छा बिहार का निर्माण नहीं कर सकते हैं। इसीलिए ऐसे लोगों को पार्टी से निकालना भी चाहिए और ऐसे लोगों पर एफआईआर लॉन्च भी होना चाहिए।
चलिए देखिए, तेजस्वी यादव लालू यादव को क्या कुछ कह रहे थे जाप सुप्रीमो पप्पू यादव, ब्राह्मणों को क्या कुछ बोले थे तेजस्वी यादव के नेता, उन पे साफ भड़क गए पप्पू यादव और साफ कह दिए कि किसी को भी जाति नहीं देखना चाहिए। तो बस live cities के साथ बने हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, Facebook पेज को लाइक करें। धन्यवाद।